मैं आज देश के सामने पहली बार एक दिल्चस्प पत्थ्य आपके सामने रखना चाहता। जब देश की एक प्रधान मंत्री बहन इंदराजी नहीं रही तो उनकी जो मिलकत थी उनकी जो प्रापर्टी थी वो उनकी संतानों को मिलनी थी लेकिन पहले ऐसा कानून था कि उनको मिलने से पहले एक हिस्सा सरकार ले लेती थी कॉंग्रेस ने पहले ऐसा कानून बनाया था सब चर्चा थी और व्यापक रुप से चर्चा थी कि जब इंदराजी नहीं रही और उनके बेटे राजिव गांदी जी को ये प्रापर्टी मिलने की थी लिकर के गई थी तो अब सरकार कोई पैसा चला ना जाए प्रापर्टी को बचाना था तो इन्हों ने क्या कर दिया उस प्रापर्टी को बचाने के लिए अपनी माता इंदरा गांदी से मिले हुए पैसों को बचाने के लिए उस समय के प्रधान मंत्री स्रिमान राजीव गांधी ने अपनी संपत्ती बचाने के लिए पहले जो इन्हेरिटन कानून था उसको समाप्त किया और खुद के पैसे बचा लिए खुद पर आई तो कानून हेटा दिया और अब वहां मामला निपट गया तो आज फिर सत्ता पाने के लालत में लोग वही कानून जादा कड़ाई से वापस लाना चाहते हैं बीना टेक्स के अपने परिवार की चार चार पीडियों की अकूत धन दौलत हासी करने के बाद अब ये लोग आप जैसे सामान्य मानवी की विरासप आपकी महनत की कमाई जो आपने अपने बच्चों के लिए बच्चत करके रखा है उस पर टेक्स लगा करके आदी संपति लूटना चाहते हैं और इसलिए ही तो देश कह रहा है कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के साथ भी और जिन्दगी के बाद भी साथियों आपके और कॉंग्रेस के आपके साथ खिलवार करने के उनके जो इरादे हैं कॉंग्रेस के इन खतरनाक इरादों के बीच आपके हकों की रख्षा के लिए ये मोदी दिवार बनके खड़ा है ये गाली गलोज इसलिए हो रहा है क्योंकि मोदी शप्पन इंच का सीना तान करके खड़ा हो गया है इनके मन सुबे सफल नहीं होंगे ये मोदी की गारंटी है